सो हेलो बच्चा लोग, आप सभी ने थमनेल तो देखा ही है, आज यहाँ पे एक बहुत ही रेलेवेंट और इंपोर्टन टॉपिक पे आप सभी से बाच्चित करने आया हूँ, खास कर वो बच्चे जिनको लगता है कि सर मैं फिजिक्स में जीरो हूँ, आपको बहुत ही यह यहाँ पे एक positive, एक ray of hope मिलने बाला है, और बाकी बच्चे को भी एक different perspective मिलेगा, आप सभी के साथ ऐसा हुआ होगा examination में कि कोई सवाल आपके सामने आता है, आप उसे देखते हैं लेकिन आप उसे solve नहीं कर पाते हैं, या फिर आपने उस topic को पढ़ा ही नहीं है, और फिर बाद में आपको पता चलता है अपने दोस्तों से कि भाया यह तो बड़ा ही आसा topic था, जिसे आप easy kill category में डाल सकते थे, तो हम लोग उसी के उपर यहाँ पे आज बात करने वाले हैं, रहीट, कुछ 9 essay chapters है जो कि आपको easy kill category में आते हैं, जो आपको आसानी से 32 से 40 marks physics में दे सकते हैं, या फिर आप इन्हें ऐसा मानिये कि यह आपको free में बाटे जा रहे थे, लेकिन बहुत से बच्चे इसको miss कर देते हैं, miss करने का 2 से 3 बड़ा कारण है, पहला कारण आपका यह हो सकता है कि आपने इन topics को अपने institute में पढ़ा नहीं है, अगर आपने पढ़ा है त आपको हर बार उसमें बनता है, बहुत ज़ादा variation नहीं है, अगर हम kinematics की बात करें तो वहाँ पे बहुत सारा variation बन सकता है, अगर हम लोग rotation की बात करें तो extreme amount of variation बन सकता है, लेकिन इन topics की जिसकी हम यहाँ पे बात करेंगे, वहाँ पे variation में कुछ खास difference नहीं देखा जाता पी वाई क्यू जो होते है इन टॉपिक्स के वो सफीशेंट है आपके प्राक्टिस करने के लिए ठीक है तो सबसे पहला जो चाप्टर आता है इसमें वो आपका होता है डाइमेंशन्स, एरट्स, एन वेक्टर्स और 2021 की बात करें तो ये एक सर्प्राइस पाकेश था इससे बहुत सारे 40 से भी जादा सवाल आपको इस पर्टिक्लर सेक्शन से पूछे गए थे दूसरा अपना होता है वर्नियर कालिपर और स्क्रू गेज बच्चों को ये टॉपिक नहीं समझ में आता है मैंने अपने 4-5 साल के एक्स्पिरियेंस में देखा है बच्चे इस टॉप को मैंने यहां पर क्यों डाला है यह बहुत ही चोटा सा टॉपिक है आपका लेकिन हर चाप्टर से एक सवाल आपका आही जाता है तो एक चोटा टॉपिक है चोटा चाप्टर है जहां पर आपका तीन से चार ही पारग्राफ में यह पूरा खतम हो जाता है तो इसे भी अग गए एक बार तो आसान हो जाएगा magnetic properties, very very easy topic, very very easy topic right, electromagnetic waves हर साल इससे आपको हर shift में एक-एक सवाल तो देखा जा ही रहा है और similar type of questions इसमें आपको बन के आता है, semiconductor की बात करें, तो 3 most important topic जिससे आपको generally 2 सवाल तो मिली जाता है logic gates, transistor के formula based questions and your zener diode, zener diode का सवाल आपको basically current electricity जैसा ही रहता है, बड़ा ही असान सा ये भी topic है, ठीक है, 9th आपका होने वाला है, 8th आपका है communication, और 9th आपका है optical instrument के formula सारे, कम से क्याब उनके formula अगर आपको याद है, microscope, telescope near में क्या होता है, far में क्या होता है तो आपका काम यहाँ पे बन जाने वाला है, और ये सभी topics मिला कि आपको 32 से 40 number बन सकता है बन सकता है, on a very good day 40 marks तो कहीं नहीं जाने का है, और अगर एकाज सवाल कम भी आया, तो 32 marks तो आपका बनेगा ही बनेगा अब इनको आप कहां से कर सकते हैं आपके सामने ये master pdf है इसे update कर दिया गया है, आप left column में इनी chapters के नाम देख सकते हैं, आपको बस इनके बाजू में जो links है, concept videos के click करना है, उसे सुनना है हमारे यहाँ के जो vernier calipers, screw gauge earth magnetism, ये आपको unmatchable है, एक बार यहाँ से देख लिया, तो समझ मैंना guarantee ही है clear है, I hope आपको इस video से benefit मिलेगा और आप इसका भरपूर फाइदा उठाएंगे चाहे वो आपका revision videos हो चाहे वो आपका PhD videos हो या फिर आपका PYQs series हो, चलिए मिलते रहेंगे wish you best of luck